हेलो दोस्तों दोस्तों डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे आखिरी सच नाम का शो प्रीमियर हो गया है। पहले दो एपिसोड आ गए हैं। प्रत्येक सप्ताह रहे बचे एपिसोड शुक्रवार को स्ट्रीम कर दिए जाएंगे डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे ही। एंड टोटल कितने एपिसोड होंगे नहीं पता। फर्स्ट एपिसोड और सेकंड एपिसोड की लेंथ आधा आधा घंटा थी एंड मैंने फर्स्ट एपिसोड देखा एंड let me tell you दोस्तों, काफ़ी इंटरेस्टिंग था स्टार्ट से ही, शुरू से ही काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर चीज़ें होना शुरू हो गई एंड टू द पॉइंट चलता है शुरू से ही। एंड उसके बाद इंट्रो आया, इंट्रो के बाद तमन्ना भाटिया का एक आ, मुझे कहना चाहिए कि एक इंट्रोडक्शन दिया गया या फिर उसकी एंट्री हुई एंड वो काफ़ी ठीक ही थी, मतलब उतनी ग्रेट नहीं थी। लेकिन उसके बाद जब चीज़ें अपने ट्रैक पर पहुँचती हैं, इस केस पर जब तमन्ना भा तमन्ना भाटिया को यानी कि आन्या को लगाया जाता है तब चीज़ें अच्छी होना शुरू हुई। एंड जब वो डेड बॉडीज वहाँ पर लटकी हुई दिखाई पड़ी सारी की सारी, तो अभिषेक बनर्जी को देखकर मैं हिल गया। पहले तो वो दृश्य भयावह था, बहुत हम बहुत डरावना दृश्य था, अपने आप में बहुत ही मतलब हिला कर रख देने वाला वो दृश्य था जब वो बॉडीज लटकी हुई दिखाई पड़ी। एंड जिनको ना पता हो तो बता दूं कि एक जुलाई 2018 को दिल्ली के बुराड़ी एरिया में ये घटना घटित हुई थी, जहां पर ग्यारह लोग मृत पाए गए थे इसी अवस्था में अपने घर की छत पर लटके हुए पाए गए थे, फांसी लगाए हुए। एंड उसके बाद इसी same drama I mean same चीज़ पर, सेम कॉन्सेप्ट पर डॉक्यूमेंट्री बनी थी नेटफ्लिक्स की, जिसमें रियल फुटेजेस इस्तेमाल किए गए थे, जिसका नाम था house of secrets the Burari deaths, जो one of the best documentaries उनमें से थी जिनको मैंने अब तक देखा है, I have ever watched, I have ever seen. तो ये चीज़ें यहाँ पर आ, अच्छी लगी कि यहाँ पर तमन्ना भाटिया का जो आ, जो उनके किरदार में जो संवेदनशीलता नज़र आती है कि वो काफ़ी गम गंभीर यहाँ पर दिखाई पड़ती हैं। एंड उसके अलावा जो चीज़ें यहाँ पर हो रही थी वो काफ़ी इंटरेस्टिंग थी, इंगेजिंग थी। एंड इस शो को पूरी तरह से बेस्ड तो नहीं लेकिन इंस्पायर्ड करके बनाया गया है, बताया गया है। एंड उसके बाद शुरू में तो काफ़ी सही था, लेकिन जब आ, इस परिवार की जो बेटी थी वो आकर अतीत बताती है, मतलब भाई मतलब लास्ट टाइम जब वो मिली होगी, जो जो शादी वगैरह एंगेजमेंट की कुछ तैयारियां चल रही थी, तो उसके बारे में जब जानने को मिला तो वहाँ से मुझे थोड़ा डिप होता हुआ फील हुआ। उसके बाद पास पड़ोस के लोग बताते हैं कि यहाँ के लोग कैसे थे एंड दूसरी चीज़ें, तो वो ठीक था। लेकिन उसके बाद जब प्रेजेंट में जब ये चल रहा होता है, जब वो घटना घटित हो चुकी है एंड उसके बाद इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उनको संदेह है कि ये किसी ने मर्डर किया है, मास मर्डर किया है एंड उसके बाद यहाँ इन सबको टांग दिया है, तो वो अपने आप में कुछ काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। लेकिन अब हम सबको पता है कि ये सब एक बंदे ने किया था एंड वो सब क्यों किया था, किस लिए किया था, वो हम सबको पता ही है। जिनको ना पता हो हाउस ऑफ सीक्रेट्स देख लो नेटफ्लिक्स पर, पता चल जाएगा, hindi में भी अवेलेबल है। तो फर्स्ट एपिसोड मैं कहूँगा कि काफ़ी इंटरेस्टिंग था, एंगेजिंग था एंड ये गलत किया नेटफ्लिक्स सॉरी हॉटस्टार में, हॉटस्टार ने कि यार वीकली बेसिस पर इसको स्ट्रीम कर रहे हैं, एक ही बार में स्ट्रीम कर देना चाहिए था, देखकर बवाल खत्म हो, क्योंकि इंटरेस्टिंग लगा, एंगेजिंग लगा फर्स्ट एपिसोड, इसलिए कह रहा हूँ एक्साइटिंग लगा।
तो ये गलत किया कि वीकली बेसिस पर ये स्ट्रीम होगा, तो ये यार गलत किया। एंड इसको एडल्ट की कैटेगरी में रखा गया, हालांकि फर्स्ट एपिसोड में ऐसा कुछ भी नहीं था कि जो एटीन प्लस की कैटेगरी में फॉल करे, बस वही जो दृश्य थे वो काफ़ी भयानक थे। तो ये है भाई, तमन्ना भाटिया की एक्टिंग अच्छी लगी, बाकी राइटिंग वगैरह पोटेंशियल ट्रीटमेंट अच्छा ही लग रहा है, लग रहा है कि काफ़ी अच्छा ये शो होने वाला है एंड इसको काफ़ी हद तक रियलिस्टिक रखा गया है। <clears throat> सॉरी, तो उसके बाद यहाँ पर जो चीज़ें हो रही थी, जो लास्ट सीन था यहाँ पर जब वो सीसीटीवी फुटेज देख रहे थे तो उसको देखकर मुझे याद आया कि जो नेटफ्लिक्स की वो डॉक्यूमेंट्री थी वहाँ पर भी मैंने एक ऐसा ही सीन देखा था। अब टाइम हो गया है तो उतना याद नहीं है। इक्कीस में वो रिलीज़ हुआ था, आठ अक्टूबर को दो हज़ार इक्कीस को वो रिलीज़ हुआ था। एंड एक चीज़ और है, फन के लिए बता रहा हूँ, यहाँ पर जिस पीसी पर वो इस फुटेज को देख रहे थे, सीसीटीवी फुटेज को, उस पीसी की विंडो एक्टिवेट नहीं थी, पायरेटेड विंडो वो लोग चला रहे थे। <clears throat> सो ये भाई फर्स्ट एपिसोड के लिए थ्री एंड हाफ स्टार। देखते हैं कि टोटल कितने एपिसोड है एंड फाइनल एपिसोड कब आता है, तब फाइनल फाइनल review तभी आएगा। फर्स्ट एपिसोड काफ़ी अच्छा लगा। सो ये है एंड आपको एक्साइटमेंट हो रही है तो वो डॉक्यूमेंट्री देख डालो जिसमें टोटल तीन ही एपिसोड हैं। एंड ये है भाई, अपने टेक्स्ट लिख के बताना आपने फर्स्ट एपिसोड देखा है तो। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing up, thank you.